हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका फिर से एक और नई वीडियो। मेरा नाम है इरशाद, आप देख रहे हैं हमेशा की तरह डक्ट लाइन। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो क्या लिखा है मैंने, ओवल टू रेक्टेंगल डक्ट, जिसका साइज यहाँ पे देख सकते हो। ओवल का साइज भी मेरा क्या है, ये ऊपर वाला है रेक्टेंगल का है, एक सौ एम एम बाई पचास एम एम। ओवल का भी वही साइज है, वही है, लेकिन लेंथ मेरा पचास एम एम है, ठीक है। इसके ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखा है, जैसे कि oval to square one side flat, oval to square two side flat, और इसमें ऑफसेट ऑफसेट तक मैंने बना रखा है, ठीक है। जो नहीं बनाया था वो था सिर्फ सेंटर सेंटर से जो रेक्टेंगल मतलब सीधा सीधा बनता है ओवल टू स्क्वायर, वही नहीं बनाया था मैंने, तो वही आज बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले उसका डायग्राम बना लेता हूँ, आप लोग बने रहिए मेरे साथ। वीडियो अच्छा लगने पर एक लाइक जरूर कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो उसके लिए सबसे पहले क्या करना है, आपको एक डायग्राम बनाना है। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो साइज है सौ एम एम है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक सौ एम एम का मार्किंग करूँगा यहाँ पर, ठीक है, जो कि मेरा यहाँ पे, तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक सौ एम एम का मार्किंग लिया है और एक ले लेता हूँ जिसमें जो है कि यहाँ पे मेरे को राइट एंगल मैच करने के लिए आ जाए। तो सबसे पहले क्या करना है, एक स्क्वायर बॉक्स से बनाना है। स्क्वायर जब मैंने साइज है मेरा, तो उसका सबसे पहले मैं एक बॉक्स से बना लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो बॉक्स बन चुका है। ये मेरा यहाँ से यहाँ तक हंड्रेड, उसके बाद जो मेरा साइज है वो पचास है, तो मैं क्या करूँगा, सेंटर से है तो पच्चीस का एक मार्किंग इधर लेता हूँ और दूसरा इधर पचास आ गया, फिर और एक इधर ले लेता हूँ और एक यहाँ पे पचास का ले लिया मैंने। और अभी इसको क्या करता हूँ, यहाँ से राइट एंगल मैच कर देता हूँ। तो ये देख सकते हो ये मेरा हंड्रेड एम एम है और ये मेरा फिफ्टी एम एम है टोटल, ठीक है। तो ये तो मेरा बन चुका है स्क्वायर का बॉक्स है, मतलब स्क्वायर का साइज। अभी क्या करना है, ओवल का बनाना है। तो ओवल में क्या करना है, यहाँ पे सिंपल सा देख सकते हो पचास एम है तो उसका हाफ पच्चीस लेना है, ठीक है। उसके लिए आप क्या करना है, टेप से भी कंपास बना सकते हो और इसके हिसाब से भी यहाँ से पच्चीस पच्चीस एम एम का देख के आपको परफेक्ट आ रहा है कि नहीं, उस तरह से यहाँ से एक कंपास बनाना है। और उसको क्या करना है, इस लाइन पे रखना है सेंटर के, और यहाँ पे इस तरह से एक पॉइंट लेना है और इसी पॉइंट के ऊपर रख करके इसको यहाँ से इस तरह से राउंड कर देना है, ठीक है। और आपको क्या करना है, यहाँ से एक मार्किंग ले लेना है इधर पे, ये राइट एंगल मैच करने के लिए लिया जाता है, ठीक है। एक यहाँ पे ले लेना है, सेम उसी तरह इस साइड में भी यहाँ पे लेना है एक मार्किंग, और एक यहाँ पे, एक यहाँ पे लेके इसको रखना है इसके ऊपर, इस पॉइंट के ऊपर, और इस तरह से यहाँ पे देख सकते हो ये मैच हो चुका है, ठीक है। तो अभी आपको ओवल जैसा दिख रहा होगा। अभी उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे एक लाइन खींचना है आपको यहाँ पर इस तरह से, और एक यहाँ पे लेना है।
और उसके बाद क्या करना है, ये आपके ऊपर आप इसको कितना पार्ट में डिवाइड करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पे सिंपल सा इसको चार पॉइंट में डिवाइड कर लेता हूँ इस तरह से। अगर नंबर की बात करूँ तो ये वन टू थ्री फोर इस तरह से आ जाता है। तो ये आपका अगर जब सेंटर रहेगा तो इतना बना लिया डायग्राम तो बस है इधर नीचे का सिर्फ, लेकिन अभी मैं यहाँ पे पूरा डायग्राम बनाऊंगा ताकि आप लोग को थोड़ा इजी समझ में आए, तो इसलिए मैं यहाँ पे अभी पूरा डायग्राम बना के दिखा देता हूँ कि पूरा डायग्राम बनने के बाद किस तरह का दिखेगा ये। तो यहाँ पे इस तरह से डिवाइड कर लेना है और उसके बाद ये पॉइंट के ऊपर इसके ऊपर रख करके यहाँ से इसको इस तरह लाइन खींच लेना है। तो यहाँ पे वन टू, ये यहाँ पे लेता हूँ मैं नंबर वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो उसी तरह यहाँ पे भी ले लेना है क्योंकि ये तो सेम ही आने वाला है, जो कि मेरा साइज है वो सेंटर सेंटर से बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी अगर मैं नंबर की बात करूँ तो वन टू थ्री फोर। तो ये देख सकते हो सिंपल सा डायग्राम बन चुका है। अभी क्या करने का है, इसका मेरे को हाइट लेना है, तो मैं यहीं पे ले लेता हूँ ताकि मेरे को इधर वीडियो का जो है लेंथ लेने में इजी हो जाए। तो अभी सबसे पहले मैं यहाँ पे एक लाइन ले लेता हूँ लंबी सी, इस तरह से लाइन ले लेता हूँ। और जो है कि यहाँ से उसके बाद क्या करना है, अभी देखो यहाँ पे मेरा हाइट है ना पचास एम एम, तो मैं सिर्फ पचास एम एम हाइट ले रहा हूँ। तो इसी के ऊपर से मैं यहाँ से हाइट ले लेता हूँ पचास एम एम, तो मेरा यहाँ पे आया है, ठीक है। और एक मार्किंग ले लेता हूँ पचास एम एम का, इसको थोड़ी लंबी कर देता हूँ। ये मेरा हाइट है टोटल लेंथ है जो मैंने लिखा है पचास एम एम, ठीक है। ये वाला हाइट यहाँ पे है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, ये सारा पॉइंट है इसके ऊपर उतारूंगा और फिर यहाँ पे आपको डेवलप करके दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले क्या करता हूँ, यहाँ पे आ, मैं एक एक नंबर लूंगा और आपको साथ में करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे उसका ये जो मेरा हंड्रेड एम एम है ना, इसका डायग्राम बना लेता हूँ सबसे पहले। उसके लिए क्या करना है, आपको सीट के ऊपर इस तरह से एक लंबी लाइन खींचना है और यहाँ पे जो साइज है देख सकते हो मेरा सौ एम एम। तो यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, पचास पचास एम एम दोनों साइड लेके, ताकि ये जो है सेंटर में है ना, तो एक पॉइंट इधर से मैं ले लेता हूँ, ठीक है। ये मेरा मेन पॉइंट हो चुका है, इसी के ऊपर सारा पॉइंट आने वाला है ये और एक ये वाला मेरा।
ठीक है। ये पॉइंट तो मेरा रेक्टेंगल का हो चुका है यहाँ पे हंड्रेड एम एम। अभी यहाँ पे सबसे पहले कौन सा पॉइंट लेना है उसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो अभी यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, यहाँ पे दो तरीके से ये लेंथ, ये, ये यहाँ पे पहला पॉइंट उतारा जाता है। पहला जो है वो ये है कि यहाँ पे देखो आपका जो भी यहाँ पे डाया है बीच में बचा है ना स्ट्रेट, मेरा पचास बचा, तो मैं क्या करूँगा एक पच्चीस एम एम का ले लूँगा हाइट, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है उसको आपको फिर से ये पॉइंट है, ये है ना आपका ये वाला पॉइंट है या ये वाला पॉइंट है, कोई एक ले लो। तो मैं ये वाला ले रहा हूँ अभी, ठीक है। इस पॉइंट के ऊपर से आपको ये वाला पॉइंट देखना है कितना आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। जो भी आ जाए उसको इस हाइट पे लेना है, यहाँ पे इस तरह से कर देना है। और वापिस यहाँ से ये मेरा हाइट है, ठीक है, और यहाँ से इसको देखना है कि कितना एम एम आ रहा है। तो ये जो भी आए उसको इसके पॉइंट पे रखना है यहाँ पे, और इस तरह से क्रॉस कर देना है, ठीक है। इस तरह से क्रॉस करना है। और ये पॉइंट सिर्फ यहाँ पे आपको पॉइंट लेना है, यहाँ पे ये आपका कोई मार्किंग नहीं है, ये सिर्फ पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको ये देखना है ये दूरी कितना 25 एम एम बचा था ना, यहाँ पे देख सकते हो 25 एम एम, ठीक है। उसको क्या करना है इस पॉइंट पे रखना है, यहाँ पे इस तरह से रेडियस लेना है और ये साइड में भी लेना है, ठीक है, इस तरह से। तो अभी उसके बाद क्या करना है सेकंड काम आपको ये पॉइंट के ऊपर से ये वाला एक नंबर लेना है, ठीक है। तो अभी मैं ले लेता हूँ फटाक से जो भी आए मेरा एक नंबर यहाँ पे, और उसको क्या करना है इस पॉइंट पे रखना है। उसके बाद यहाँ से ये हाइट देखना है कितना आया है, वो जो भी आ जाए हाइट उसको यहाँ पे रखना है, इस लाइन को क्रॉस करना है इस तरह से, ठीक है। और उसके बाद अभी क्या करना है, उसके बाद सेकेंड चीज करना क्या है आपको इसके हिसाब से प्रकार बना लेना है या कंपास जो भी आपके पास रहे। यहाँ पे दो तीन पॉइंट चेक कर लेना है कि मिस ये तो नहीं हो रहा है, क्योंकि ये बढ़ जाएगा तो आप, आप चाहो तो, और ये मेरा पचास एम एम डाया था ना, इसको आप जब एक जगह करोगे तो सौ एम एम डाया हो जाता है। तो सौ एम एम का आप थ्री पॉइंट फोर्टीन से मल्टीप्लाई करके जो आएगा पॉइंट डिवाइड करने पर एक दो तीन चार मतलब आठ पार्ट बारह पार्ट में, तो उस हिसाब से भी पॉइंट ले सकते हो, लेकिन यहाँ से लोगे तो बेटर रहेगा। तो ये मैंने एक प्रकार बना लिया, उसको क्या करना है यहाँ पे इस तरह से एक पॉइंट लेना है और एक यहाँ पर भी लेना है आपको सेम इसी तरह यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, ये एक नंबर हो चुका है। अच्छा एक चीज मैं समझा दूं आपको, मैं इसको ए नाम देता हूँ, ठीक है, ए। तो ये मेरा ए पॉइंट हो चुका है। उसके बाद ये एक नंबर, तो ये एक नंबर और ये भी एक नंबर, ठीक है। उसके बाद दो नंबर लेना है मेरे को, ये दो नंबर। तो अभी यहाँ से देखना है आपको दो नंबर कितना आ रहा है, जो भी आ जाए आपका यहाँ पे रखना है फिर से।
ये लाइन में सिर्फ ये पॉइंट उतारने के लिए लिया था, मेरा हाइट ये है यहाँ से यहाँ तक पचास एम, ठीक है। तो ये पॉइंट आया है, अभी यहाँ पे रखता हूँ इसको और यहाँ पे चेक करना है आपको। तो ये वाला हाइट, ठीक है, यहाँ से देखना है आपको कितना है, जो भी आ जाए उसको इसी पॉइंट पे रखना है और एक इधर लेना है, इस तरह से लाइन कर देना है, ठीक है। उसके बाद फिर से ये कंपास लेना है, यहाँ पे इस तरह से राउंड करना है और एक यहाँ पे राउंड करना है, ठीक है। उसके बाद अभी यहाँ पे देख सकते हो मेरा दो नंबर हो चुका है, अभी मेरा तीसरा नंबर है, थर्ड नंबर। तो इसको भी मैं देख लेता हूँ यहाँ से कितना आया मेरा, उससे नहीं होता तो यहाँ पे भी मैं चेक कर सकता हूँ क्योंकि दोनों तरफ मेरे पास पॉइंट है और यहाँ पे लेना है। हो सकता है हो सकता है कभी कभी हो सकता है कभी कभी आपका ये दोनों पॉइंट सेम भी आ सकता है, तो इसलिए यहाँ पे मेरा सेम आ चुका है। अभी क्या करूँगा मैं, उसी पॉइंट को यहाँ पे लेता हूँ और ये इसके ऊपर रख के इस तरह से एक पॉइंट लेना है और यहाँ पे एक पॉइंट लेना है। तो ये तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा थ्री नंबर भी हो चुका है। अभी वापिस से यही प्रकार लेना है और एक बार यहाँ पे रह, रह रहा है मेरा चार नंबर, यहाँ पे रखना है और इस तरह से, और एक बार पॉइंट लेने के बाद यहाँ से चेक करना है चार नंबर, ठीक है, इस तरह देख लेना है। तो अभी ये चार नंबर यहाँ पे आया, हो सकता है यहाँ पे दोनों मैच ही हो जाए, ठीक है, क्योंकि साइज जो है सेम है। तो ये चार नंबर को फिर से लेना है और इस पॉइंट पे रख के इस तरह से एक कट लगाना है और यहाँ पर एक कट लगाना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो ये सारा चीज हो चुका है। मैं दो पार्ट में बनाने वाला हूँ इसको, क्योंकि एक पार्ट में बनाऊंगा तो मेरा ज़्यादा वेस्टेज जाता है। उसके बाद क्या करना है आपको, ये जो ये वाला मेरा साइज है ना फिफ्टी एम एम, यहाँ पे देख सकते हो रेक्टेंगल का साइज फिफ्टी एम एम है, तो उसका हाफ लेना है आपको ट्वेंटी फाइव एम एम। यहाँ पे चेक कर लेना है परफेक्ट आ रहा है कि नहीं। पच्चीस एम एम का प्रकार बनाना है आपको और उसको रखना है इस पॉइंट के ऊपर, यहाँ पे देख सकते हो, और इस तरह से राउंड कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर भी रख के एक इस तरह से राउंड कर देना है, ठीक है। उसके बाद अभी यहाँ पे तो कोई दूरी है नहीं, तो यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पर जो हाइट लिया जाता है वो थोड़ा जब दूर रहता है तो हाइट लिया जाता है। अभी यहाँ पे कुछ नहीं है क्योंकि ये साइज सेम है सौ एम एम, उसका भी साइज सौ एम एम है, ओवल का भी और रेक्टेंगल का भी साइज सौ एम एम है, इसलिए इधर जीरो आएगा। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, परफेक्ट आपका जो लेंथ है ना, हाइट, यहाँ पे देख सकते हो फिफ्टी एम एम, वही पॉइंट को यहाँ ये चार नंबर कर देता हूँ मैं, ये चार नंबर पे लेना है ये पॉइंट के ऊपर और इस तरह से कट लगा देना है और एक यहाँ पे कट लगा देना है, ठीक है। ये हो चुका है। तो दोस्तों एक चीज़ मैं बताता चलूँ कि यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, सिर्फ मैं जो साइज है वही ले रहा हूँ, क्योंकि मेरे को यहाँ पे मुराई जो किया जाता है, संदा भी बोला जाता है जिसको, पे भी बोला जाता है, उसके लिए मैं नहीं ले रहा हूँ यहाँ पे। और उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, इस तरह से लाइन मैच कर देना है। और अभी मैं इसको पूरा मार्किंग कर लेता हूँ ताकि आपको इजी समझ में आ जाए किस तरह से बनेगा ये, क्योंकि ये मार्किंग करना ज़रूरी रहता है, इससे कट लिया जाता है। तो यहाँ पे अभी देख सकते हो ये मेरा इतना बन चुका है। उसके बाद मेरा बच रहा है ये पॉइंट है, तो अभी इसको भी मैं मैच कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ये भी मेरा मैच हो चुका है। और उसके बाद करना क्या है, फिर उसी तरह जिस तरह वो साइड में किया था मैंने, यहाँ पे इसको इस तरह से लाइन मैच करना है। और एक चीज़ आपको मैं अभी बताने वाला, पूरा आपका बनने के बाद आपको सबसे पहले एक चीज़ चेक करना है, अगर आपके पास राइट एंगल है तो ठीक है, नहीं तो बना लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको रखना है इस पॉइंट के ऊपर, देखना है कि ये पॉइंट है और ये वाला पॉइंट है परफेक्ट मैच हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा ये पॉइंट है, ये पॉइंट परफेक्ट मैच हो रहा है। अगर ये मैच नहीं होगा तो आपका समझ लेना राइट है, ये मतलब राउंड टू स्क्वायर नहीं बना है और वो जीरो जीरो भी नहीं बना है, ठीक। यहाँ पे भी देख सकते हो मेरा राइट एंगल मैच हो रहा है। तो अभी मैं फटाक से इसको सिर्फ मार्किंग पूरा कर लेता हूँ। यहाँ पे इसी पॉइंट पे रखना है और इस तरह से मार्किंग कर देना है यहाँ पे। तो ये देख सकते हो ये मार्किंग हो चुका है। अभी क्या करना है, ये एक नंबर से ये एक नंबर स्ट्रेट रहने वाला है। यहाँ पे देख सकते हो ये इतना स्ट्रेट है ना मेरा फिफ्टी है, पचास एम एम जो भी आया था। तो इसको क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से मैच कर देना है। और उसके बाद ये वाला पॉइंट को चीरा लेके आपको मिलाना है। यहाँ पे छोटा है तो मैं हाथ से मिला रहा हूँ, ठीक है। इस तरह से मैच कर लेना है और इधर भी कर लेता हूँ मैं अभी। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हो मेरा ये पच्चीस एम एम है, ये बीच का सौ एम एम है। यहाँ पे जो भी ओवल का यहाँ पे स्ट्रेट आ जाए आपको उस हिसाब से आपको ले लेना है। तो अभी मैं इसको कट करके ये मेरा फर्स्ट पार्ट बन चुका है, अभी सेकेंड वाला पार्ट भी काटने वाला हूँ। और एक चीज़ बताता चलूँ, यहाँ पे देखो नीचे आपको जितना भी अगर लेना हो ना फलांचे के लिए, टीडीएफ के लिए, जिस चीज़ के भी लिए लेना हो तो आप यहाँ पे उतना पहले ही रख लेना, ठीक है, या तीस लेना हो या जो भी। और फिर यहाँ पे भी तीस एम एम बढ़ा के इस तरह से मार्किंग किया जाता है, ठीक है। लेकिन मेरे को अभी यहाँ पे किसी चीज़ का ज़रूरत नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, इसको कट करूँगा इसी पॉइंट के ऊपर से। और यहाँ पे जो है दस एम एम बढ़ाया जाता है, जो कि पे बोला जाता है उसको, या तो मोराई बोलते कुछ लोग, उसके लिए बढ़ाया जाता है।
तो वो भी आप बढ़ा लेना आपको जिस हिसाब से लगे। मैं यहाँ पे बुक पे बना रहा हूँ तो मेरे को इसकी ज़रूरत नहीं। तो चलिए मैं इसको कट करके सेकेंड वाला पार्ट का मार्किंग करके आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड ये मेरा फर्स्ट पार्ट हो चुका है, अभी मैं इसी को बैठा के मार्किंग ले लेता हूँ यहीं पे, और उसके बाद इसको मैं कट मार के भी दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो ये वाला पार्ट का भी मैंने मार्किंग करके कट कर लिया है, और इसको अभी क्या करना है, यहाँ पे कट लगाना है। ये कट इसीलिए दिया गया था, तो अभी मैं यहाँ पे फटाफट से कट लगा देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो ये पीस मेरा बन के रेडी हो चुका है। ये मेरा सौ एम एम, ऐसा में पचास एम एम है ये, ठीक है। और ये वाला भी देख सकते हो पचास एम एम सौ एम एम। अभी मैं इसको डायग्राम पे रखता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो रेक्टेंगल को मैंने रखा है, तो यहाँ पे देख सकते हो ये मेरा जीरो जीरो आ रहा है, ठीक है। और अगर मैं इसको ओवल की बात करूँ तो ओवल को भी यहाँ पे रखता हूँ, ओवल के डायग्राम पे, तो यहाँ पे देख सकते हो ये भी जीरो जीरो आ रहा है मेरा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा परफेक्ट आ चुका है मेरा, ठीक है। तो इसी को बोला जाता है ओवल टू रेक्टेंगल, ठीक है। अगर यहाँ पे मेरा साइज सौ एम एम बाई सौ, सौ एम एम बाई सौ रहता तो मैं इसको ओवल टू स्क्वायर बोलता था, और अगर यहाँ पे सेम साइज रहता तो उसको स्क्वायर डक्ट बोला जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा, और कुछ भी डाउट हो तो आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे बोल सकते हो। और मैंने अबाउट सेक्शन में मेरा नंबर भी दे रखा है, आपको कुछ भी डाउट हो तो कॉल भी कर सकते हो, मैसेज भी कर सकते हो। मैसेज करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहता है, कॉल मैं रिसीव नहीं कर पाता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगे। अच्छा लगने पर लाइक जरूर कर देना, और बेल आई बेल आइकन और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि जब भी इस तरह का नॉलेजेबल कोई वीडियो अपलोड हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you.